सभी साथियों का नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग Covaxin vs Covishield, अपने इंडिया में ये दो जो कोरोना की वैक्सीन लग रही है, इन दोनों के क्या फ़ायदे हैं, इन दोनों में क्या अंतर है। कुछ लोग कह रहे हैं कोवैक्सीन अच्छा है, कुछ कह रहे हैं कोविशील्ड अच्छा है। तो आज हम लोग इसकी पड़ताल करेंगे और जानेंगे कि कौन सा अच्छा है, कोविशील्ड ठीक है या कोवैक्सीन ठीक है या दोनों अच्छे हैं, इन दोनों में क्या अंतर है, हमें कौन सा लगवाना चाहिए। लेकिन अभी वर्तमान समय में इतनी मारामारी चल रही है, जो भी मिल रहा है सब लगाने को तैयार है। लेकिन हम लोग इनकी खासियत क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इनमें क्या क्या, कौन सी हम लोग लगाएं तो ठीक रहेगा, तो इससे जानने का प्रयास करेंगे। इनके जो भी डाटाज हैं वो सारा हम लोग इस वीडियो में बताने का प्रयास करेंगे। तो आप सभी से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए वीडियो मिल सके। भारत में एक मई से अठारह साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीनेट करने की मुहिम शुरू हो चुकी है। इस दौरान लोगों को कोवैक्सीन और कोविशील्ड के डोज दिए जाएंगे। दूसरी लहर की तबाही और वायरस के म्यूटेशन को देखते हुए ऐसा करना जरूरी हो गया है। हालांकि वैक्सीन के साइड इफेक्ट को देखकर लोग घबराए भी हुए हैं। कुछ लोग इसलिए भी कंफ्यूज हैं कि वे कौन सी वैक्सीन लें। आइए आपको इन बात दोनों वैक्सीन के डिज़ाइन, फ़ायदे और साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। कोविशील्ड का निर्माण सबसे पहले हम लोग देखते हैं। कोविशील्ड चिंपैंजी एडेनोवायरस वेक्टर पर आधारित वैक्सीन है। इसमें चिंपैंजी को संक्रमित करने वाले वायरस को अनुवांशिक तौर पर संशोधित किया गया है ताकि वह इंसानों में ना फैल सके। इस संशोधित वायरस में एक हिस्सा कोरोना वायरस का है जिसे स्पाइक प्रोटीन कहा जाता है। ये वैक्सीन शरीर में इम्यून रेस्पॉन्स बनाती है जो स्पाइक प्रोटीन पर काम करता है। यह वैक्सीन एंटीबॉडी और मेमोरी सेल्स बनाती है जिससे वह वायरस को पहचानने में मदद मिलती है। अब कोवैक्सीन है। कोवैक्सीन को भारत बायोटेक ने Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर और पुणे स्थित National Institute for Virology NIV के साथ मिलकर डेवलप किया है। कोवैक्सीन एक इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जो बीमारी पैदा करने वाले वायरस को निष्क्रिय करके बनाई गई है। अब कोवैक्सीन लगाने के क्या फ़ायदे हैं? शुरुआत में कोवैक्सीन पर काफ़ी उंगलियां उठाई गई थी, लेकिन अब दुनिया भर के एक्सपर्ट ने इस वैक्सीन की कार्य क्षमता की प्रशंसा की है। व्हाइट हाउस के मेडिकल एडवाइजर एंथोनी फाउची ने खुद एक हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि Covaxin B point one point six one seven variant यानी भारत के डबल म्यूटेंट वेरिएंट को बेअसर करने में कारगर साबित होगी। अब हम लोग कोविशील्ड के बारे में देखें। कोवैक्सीन और कोविशील्ड एक दूसरे से एकदम अलग है। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका द्वारा डेवलप कोविशील्ड के इस वैक्सीन को कई और भी देशों में इस्तेमाल किया जा रहा है। वैज्ञानिकों का दावा है कि ये वैक्सीन कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी जनरेट करने का काम करती है। हालांकि इन दोनों ही वैक्सीन की खूबियां इन्हें एक दूसरे से अलग बनाती है।
कोविशील्ड क्या प्रभाव डालती है? वहीं कोविशील्ड का एफिशिएंसी रेट है वो सत्तर परसेंट, जिससे तकरीबन एक महीने बाद दूसरी डोज के साथ नब्बे फीसद तक बढ़ाया जा सकता है। ये उन सिर्फ सिम्टोमेटिक इन्फेक्शन में राहत दे सकती है, बल्कि तेज़ी से रिकवरी भी कर सकती है। यानी कोविशील्ड का प्रभाव रेट अगर आपके दोनों डोज लग जाते हैं तो नब्बे फीसदी तक आप लोग है वो इस कोरोना से सेफ हो सकते हैं। जबकि कोवैक्सीन का क्या होगा? शुरुआत में कोवैक्सीन पर काफ़ी उंगलियां उठाई गई थी, लेकिन अब दुनिया भर के एक्सपर्ट इसको है वो क्षमता का प्रशंसा कर रहे हैं। तो ये हम लोग जान सकते हैं कि व्हाइट हाउस के मेडिकल एडवाइज एंथोनी फाउची ने खुद एक हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि कोवैक्सीन है वो B point one point six one three variant यानी भारत के डबल मूवेंट म्यूटेंट वेरिएंट को भी असर करने का में कारगर साबित हो सकती है। कोविशील्ड के साइड इफेक्ट, अब इन इंजेक्शंस के कुछ साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। कोविशील्ड भी एक प्रभावशाली वैक्सीन है, लेकिन कई देशों में इसके साइड इफेक्ट को लेकर सवाल खड़े हो चुके हैं। कई मामलों में लोगों को ब्लड क्लॉट में समस्या हो चुकी है, जबकि कुछ ऐसे मामले भी सामने आए हैं जहां लोगों का न्यूरोलॉजिकल से जुड़ी दिक्कत का भी सामना करना पड़ता है। कोवैक्सीन के साइड इफेक्ट, कोवैक्सीन और कोविशील्ड दोनों ही रिएक्टोजेनिक साइड इफेक्ट के साथ आती है। इसमें इंजेक्शन साइट पर दर्द, बुखार, ठंड लगना, कंपकपी, चक्कर आना, मंथली सिर दर्द व पेट दर्द जैसे साधारण देखने को मिल सकते हैं। हालांकि कोवैक्सीन में अभी तक कोई गंभीर साइड इफेक्ट नहीं देखने को मिला है। दोनों में कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं क्योंकि हमारी एंटीबॉडी पहले वो किसी और टाइप की है और अब इस इंजेक्शन के लगने के बाद एंटीबॉडी में कुछ चेंजेज आता है, तो उस चेंजेज आने की वजह से हम लोगों को थोड़ा बहुत ये साइड इफेक्ट हो सकता है, लेकिन इससे घबराने का एक परसेंट भी नहीं है, क्योंकि ये इंजेक्शन लगवाना, आपको वैक्सीन लगवाना बेहद ज़रूरी है। यदि आपको मामूली सा बुखार या ऐसा दर्द हो तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन यदि कोरोना हो गया तो फिर उसका इलाज बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए वैक्सीनेशन अवश्य करवाएं। कितने डोज लेने की ज़रूरत है? कोरोना से बचाव के लिए दोनों ही वैक्सीन के कुछ सप्ताह के अंतराल में दो दो डोज दिए जाते हैं। ये दोनों ही वैक्सीन हाथ की मांसपेशियों में इंजेक्ट किए जाते हैं। एक्सपर्ट के मुताबिक कोवैक्सीन की दूसरी डोज की ज़रूरत चार से छः सप्ताह के बाद होती है, जबकि कोविशील्ड की दूसरी डोज है वो छः से आठ सप्ताह के बाद दी जानी चाहिए। नए मूवमेंट में कौन सी ज़्यादा असरदार होगी? भारत में कोरोना के नए मूवमेंट ने ज़्यादा कहर बरपाया है। ब्रिटेन, ब्राज़ीलियन और दक्षिण अफ्रीका में पाए गए स्ट्रेन के अलावा भारत में मिले डबल और ट्रिपल मूवमेंट म्यूटेंट ने भी चिंता बढ़ा रखी है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक नए इफिशियंस स्ट्रेन पर कोवैक्सीन का ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखा गया है। हालांकि संक्रमण को जड़ से ख़त्म करने के लिए दोनों ही वैक्सीन बेहतर बताए गए हैं। तो इस तरह से हम लोग दोनों जो वैक्सीन्स है इनके क्या प्रभाव हैं, इनकी क्या, कैसे ये काम करता है, इनके क्या साइड इफेक्ट्स, उसके बारे में हमने जाना। तो अभी आप अपना टीकाकरण अवश्य करवाएं। जब भी आपका नंबर लगे टीका जरूर लगवाएं, चाहे कोवैक्सीन लगे या कोविशील्ड। Thank you.